हेलो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में यहाँ पर आप देख सकते हैं टाइमिंग गलत दिखा रही है, यानी टाइमिंग तो सही है पर ये लिखा हुआ है कि twenty three fifty three minutes. Okay, तो अगर आप इसको सॉल्व करना चाहते हो तो क्या करना है आपको, यहाँ पर मैं आपको बता दूंगी सेटिंग कहाँ से कहाँ तक क्लिक करना है। तो फ्रेंड्स, जब भी यहाँ पर टाइम आप देख रहे हो तो यहाँ कंफ्यूज हो जाते हैं कि टाइमिंग ये क्या हो गया, इसमें तो सिक्स सेवन या ट्वेल्व होनी चाहिए थी पर इसमें तो सेवनटीन एटीन हो रही टाइमिंग, ठीक है, यानी कि twenty four hour format timing हो रही है, यूज़ हो रहा है आपके मोबाइल फ़ोन में। आपको चाहिए ट्वेल्व आवर फॉर्मेट। तो आप किस तरीके से चेंज कर सकते हैं ना, सबसे पहले तो यहाँ पर आपको सेटिंग में क्लिक करना है। सेटिंग में क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको स्क्रॉल करके आना है। फिर यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे सिस्टम के ऑप्शन। तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्लिक करना है सिस्टम। सिस्टम में क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको देखने को मिलेंगे date and time. तो फ्रेंड्स यहाँ पर आपको क्लिक करना है date and time, यहाँ पर देखने को मिलेंगे फोर्थ वाले ऑप्शन पे, तो इसमें क्लिक कर दीजिएगा। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे लास्ट ऑप्शन में यूज़ ट्वेंटी फोर आवर फॉर्मेट। तो फ्रेंड्स अगर आप इसको बंद करना चाहते हो तो यहाँ पर बस इस आइकन में क्लिक कर देना। इस आइकन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऊपर आपको टाइमिंग देखने को मिल जाएंगे कि 11:55 हुए हैं अभी टाइमिंग, ठीक है। अगर आप इसको ऑन करना चाहते हो तो ये यूज़ हो जाएंगे ट्वेंटी फोर आवर ऑनवर्ड, इलेवन की जगह ट्वेंटी थ्री हो जाएंगे, ठीक है। तो आप इस तरीके से इस ट्वेंटी फोर आवर फॉर्मेट या फिर ट्वेल्व आवर फॉर्मेट टाइमिंग को यूज़ कर सकते हो या फिर ऑफ भी कर सकते हो आपके मोबाइल फ़ोन में या फिर किसी भी मोबाइल फ़ोन में सेटिंग सिस्टम में जाके, ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स अगर आपकी टाइमिंग ही गलत है, आप उसको फिक्स करना चाहते हो तो यहाँ सबसे पहले ऊपर में आपको डेट टाइम देखने को मिलेंगे, पर ये क्लिक नहीं हो रही है। तो अगर क्लिक नहीं हो रही तो सबसे पहले वो वाले ऑप्शन है जो सेट टाइम ऑटोमेटिकली, आप इस आइकन को बंद करने, इस आइकन को बंद करने के बाद यहाँ से आप डेट को फिक्स कर सकते हो। उसके बाद डेट फिक्स करने के बाद ओके में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद टाइम पे क्लिक करना है, फिर टाइमिंग भी आप यहाँ से सेट कर सकते हो, ए एम पी एम या फिर इलेवन या फिर वन टू थ्री सेट कर सकते हो, ठीक है। तो इस तरीके से जब सेट होने के बाद इसको ऑन करना वापस से मत बोलना, ये सेट टाइम ऑटोमेटिकली को, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई, पसंद आई तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। Friends thanks for watching, bye.